बीए पार्ट प्रथम के चित्रकला विषय के प्रिय विद्यार्थियों, हम लोग भारतीय चित्रकला के छह अंगों के बारे में चर्चा कर रहे थे। इससे पहले हम दो अंगों पर चर्चा कर चुके हैं, रूप भेद एवं प्रमाण के बारे में हम अध्ययन कर चुके हैं। आज हम इसके तृतीय एवं महत्वपूर्ण अंग भाव के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पूर्व में बताया कि वात्स्यायन के कामसूत्र में छह अंगों का वर्णन किया गया है, जो एक श्लोक के माध्यम से वर्णित है। रूप भेदा प्रमाण भाव लावण्य योजनम सादृश्य वर्णिका भंग इति चित्र षडकम। इस प्रकार ये भारतीय चित्रकला के छह अंग है। वात्स्यायन के कामसूत्र में मिलते हैं और ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में यशोधर पंडित ने इस पर टीका लिखी, जय मंगला नाम से टीका लिखी और बाद में उन्नीसवीं शताब्दी में अवनींद्रनाथ टैगोर ने इस पर एक लेख प्रकाशित किया है, जिसकी हम पूर्ण पूर्व में चर्चा कर चुके हैं। आज विद्यार्थियों, हम भाव के बारे में चर्चा करेंगे कि एक चित्र में भावों का क्या महत्व है, भाव चित्र को कितना प्रभावित करते हैं या जीवन में जो हमारे भाव हैं उनकी चित्रों में किस प्रकार रचना की जा सकती है, इन सब पर हम आज चर्चा करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है भाव। भाव से तात्पर्य है विचार, राग, तरंग, हिलोर, आकांक्षा, इच्छा, ये सभी भाव के ही पर्याय है। भाव हृदय के छिपे हुए विचारों को ही कहते हैं। प्रत्येक सजीव प्राणी में यह भाव की प्रवृत्ति विद्यमान रहती है। यदि रूप चित्र का शरीर है तो भाव उसकी कलाकृति का प्राण है। कहने का मतलब यदि रूप चित्र का शरीर मान लिया जाए तो भाव कलाकृति का प्राण होता है। भावों का उदय मन में होता है। मनोभावों की तीव्रता मूर्त रूप में कला में अवतरित होती है। किसी चित्र में फैले बसंती रंग के विस्तार मात्र से ही उत्फुल्लता का भाव प्रदर्शित हो जाता है। इसी प्रकार अन्य रंग भी हमारे मनोभावों को उत्प्रेरित करते हैं। कलाकृति के सभी तत्वों के विश्लेषण से देखा जा सकता है कि उनमें क्या मनोवैज्ञानिक प्रभाव होते हैं, किंतु भाव के उदय के लिए इतने विवेचन की आवश्यकता नहीं है। यहाँ आप देखिए कि चेहरे के द्वारा विभिन्न भावों का प्रदर्शन देखा जा सकता है।
यहाँ इस चित्र में चेहरे और हाथों की क्रियाओं के द्वारा आप विभिन्न भावों का प्रदर्शन देख सकते हो। हँसी, क्रोध, विस्मय, इस प्रकार इन भावों का आप इनमें उल्लेख देख सकते हो। हमारे प्राचीन ग्रंथों में नवरसों का उल्लेख मिलता है। इन नवरसों को हम चित्र में अथवा प्रतिमा में भावों द्वारा ही अभिव्यक्त करते हैं। ये नवरस इस प्रकार हैं: श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, वीभत्स, अद्भुत एवं शांत रस। इस प्रकार ये नौ रस इन्होंने बताए हैं। ये रस प्रत्येक प्राणी की परिस्थिति विशेष से संबंधित होते हैं और किसी भी प्राणी की शारीरिक व मानसिक क्रियाओं द्वारा हम इन रसों को जान लेते हैं, क्योंकि ये नवरस शरीर की विभिन्न क्रियाओं से प्रदर्शित होते हैं। यहाँ आप देख सकते हो इन चित्रों के माध्यम से कि ये नवरस हैं, विभिन्न क्रियाओं में के द्वारा हम इनको प्रदर्शित देख सकते हैं। नवरस एवं स्थायी भाव हैं, आप इन चित्रों में देखिए। इस प्रकार भिन्न भिन्न भावों की शक्ति से शरीर में भिन्न भिन्न विकारों का जन्म होता है। मानव चित्तवृत्ति रस का अनुगमन करती है और उसी के अनुकूल भाव नियंत्रित रहता है। अतः हम कह सकते हैं कि भाव से तात्पर्य है मस्तिष्क व हृदय द्वारा शरीर पर पड़ने वाले भावों का अध्ययन, विश्लेषण तथा उनका स्पष्टीकरण। शरीर पर पड़ने वाले इन कायिक व मानसिक भावों के चिन्ह एक चित्रकार के लिए बड़े महत्व के होते हैं। वस्तुतः चित्रकार की कृतियों में भाव प्रधान होता है। ये भाव दो तरह के, दो तरह से प्रकट होते हैं, प्रत्यक्ष और प्रच्छन्न। प्रत्यक्ष जिन्हें हम नेत्रों के द्वारा देख सकते हैं, ये शारीरिक अथवा कायिक भाव कहलाते हैं। प्रच्छन्न जिन्हें हम प्रत्यक्ष रूप से देख नहीं सकते, क्योंकि वे आंतरिक भाव होते हैं तथा हमारी मानसिक क्रियाओं द्वारा प्रकट होते हैं। इस प्रकार ये दो प्रकार के भाव प्रकट होते हैं, दो प्रकार से, एक तो प्रत्यक्ष रूप से और एक प्रच्छन्न रूप से। इन प्रत्यक्ष व प्रच्छन्न भावों को प्रदर्शित करने के लिए अनेक प्रकार से चेहरों की आकृतियाँ बनाई जाती है। ये चेहरों की आकृतियों के प्रकार भारतीय आकृतियों में चेहरे प्राय दो प्रकार के पाए जाते हैं, एक मुर्गी के अंडे के आकार का, दूसरा पान के पत्ते के आकार वाला चेहरा। जो मुर्गी के अंडे के आकार वाला चेहरा है, इस प्रकार के चेहरे का प्रयोग चित्र में पूर्ण सात्विक भाव लाने के लिए किया जाता है। यह भाव हमें विशेष रूप से बुद्ध की प्रतिमा में देखने को मिलता है। इसी प्रकार पान के पत्ते के आकार वाला जो चेहरा है, यह विशेष रूप से स्त्रियों की आकृतियों में बनाया जाता है तथा विशेषकर चंचलता का भाव प्रदर्शित करने के लिए है, जैसा कि आप इन चित्रों में देख सकते हो।
यहाँ भी आप देखिए कि चेहरे और हाथों की क्रियाओं के द्वारा अलग अलग भावों का प्रदर्शन किया गया है। हाथों की क्रियाओं से भी भावों का प्रदर्शन हो सकता है। यहाँ आप देख सकते हो कि किसी में विस्मय करते हुए हैं तो किसी में ओह, आ या इस प्रकार भावों का अलग अलग प्रदर्शन इनमें हम देख सकते हैं। इसी प्रकार ये चेहरों के द्वारा विभिन्न भावों का प्रदर्शन है। किसी में आप हँसी, किसी में रौद्र, किसी में करुण, किसी में विभत्व, किसी में आश्चर्य, किसी में शांत, इस प्रकार अलग अलग जो रस हैं, भाव हैं, उनको आप इन चेहरों में अच्छी तरह से समझ सकते हो, देख सकते हो। इन चेहरों के माध्यम से भावों का प्रदर्शन किया जा सकता है। इस प्रकार भिन्न भिन्न भावों की शक्ति से शरीर में भिन्न भिन्न विकारों का जन्म होता है। मानव चित्तवृत्ति रस का अनुगमन करती है और उसी के अनुकूल भाव नियंत्रित रहता है। अतः हम कह सकते हैं कि भाव से तात्पर्य मस्तिष्क व हृदय द्वारा शरीर पर पड़ने वाले भावों का अध्ययन, विश्लेषण तथा उनका स्पष्टीकरण। इनमें आप देखिए, ये जो नवरस हैं, भाव हैं, जैसे इस चित्र में आप हँसी का भाव, हँसते हुए चेहरा देख सकते हो। इसी प्रकार ये क्रोध क्रोध का, क्रोध करते हुए चेहरा है। प्रच्छन्न जो भाव, जैसे मैंने बताया, जिन्हें हम प्रत्यक्ष रूप से देख नहीं सकते, क्योंकि वे आंतरिक भाव होते हैं तथा हमारी मानसिक क्रियाओं द्वारा प्रकट होते हैं, जबकि प्रत्यक्ष वो भाव है जिन्हें हम नेत्रों से देख सकते हैं। यहाँ आप मोनालिसा का चित्र देखिए, विश्वविख्यात चित्र है यह, लियोनार्डो विंची की पेंटिंग है। इसमें प्रच्छन्न भाव दर्शाए गए हैं, ये आंतरिक भाव हैं, ये हमारी मानसिक क्रियाओं द्वारा प्रकट होते हैं। इस यहाँ आप देखिए मंद मंद मुस्कान ऐसे लगती है जैसे इसके प्रच्छन्न भाव हो। यह राहुल समर्पण का चित्र है। यहाँ भी आप देख सकते हो कि यहाँ प्रच्छन्न भाव है, छुपे हुए भाव हैं, त्याग के भाव हैं। इस प्रकार भाव का अलग अलग जगह अलग अलग महत्व है।
नेत्रों की रचना की रचना भी विभिन्न प्रकार के भावों को दिखाने के लिए विभिन्न प्रकार से की जाती है। इसकी रचना के लिए हमारे प्राचीन ग्रंथों में विभिन्न प्रतीकों तथा उपमानों को आधार बनाया गया है। चित्रसूत्र में पाँच प्रकार के नेत्रों की रचना का प्रतिपादन किया गया है। कहने का मतलब यह है कि नेत्रों के द्वारा भी चित्रकार भावों का अलग अलग प्रदर्शन कर सकता है। जैसे चापाकार नेत्र बना के मत्स्योदर, उत्पल पत्र, पद्म पद्मपत्र, ससाकृति इस प्रकार के नेत्र बनाकर, पाँच प्रकार के नेत्र बनाकर भावों का प्रदर्शन किया जा सकता है। यह बात चित्र सूत्र में देखने को मिलती है। जैसे मत्स्योदर नेत्र की बात करें, अर्थात मछली के पेट की आकृति वाले नेत्र काम भावना व विलासिता जैसे भावों को प्रदर्शित करने में सक्षम है। इसी प्रकार चापाकर जो चापाकार जो नेत्र हैं, प्रकृति के सौंदर्य दर्शन अथवा अन्य किसी भी प्रकार से सौंदर्य रस में डूबे हुए नेत्रों का भाव दिखाने के लिए इस प्रकार धनुषाकार या चापाकार नेत्रों का चित्रण उचित रहता है। ऐसे ही नील कमल की पंखुड़ी के समान नेत्र सात्विक शांति व गंभीरता को प्रदर्शित करते हैं, जो उत्पल पत्र कहलाते हैं। इस प्रकार अलग अलग प्रकार के भावों को नेत्रों के द्वारा भी प्रदर्शित किया जा सकता है, जिसमें पद्म पत्र अर्थात कमल पत्र के समान नेत्र क्रोध, भय एवं आतंक के भावों को प्रदर्शित कर सकते हैं, करते हैं। ससाकृति अर्थात हर हरिण की आकृति वाले नेत्र सरस, सरलता, चंचलता, निरपराधिता आदि भावों को प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त किए जाते रहे हैं। इसके अलावा नेत्रों के अलावा खंजना जो अलग हैं, खंजनाकृति अर्थात खंजन पक्षी की आकृति वाले नेत्रों का प्रयोग भी प्रचलन में रहा। इस प्रकार के नेत्र प्रसन्नता, चंचलता, अस्थिरता आदि भावों को प्रकट करने के लिए प्रयुक्त किए जाते रहे हैं। इसी प्रकार प्रत्यक्ष व प्रच्छन्न भावों को हम निश्चित शारीरिक भाव भंगिमाओं के द्वारा भी अभिव्यक्त करते हैं। भाव विशेष में शारीरिक अंगों की निश्चित क्रियाएँ होती हैं। हमारे प्राचीन ग्रंथों में कुछ भंगिमाएँ बताई गई है जिनके अनुसार आकृतियाँ समभंग, अभंग, त्रिभंग और अतिभंग होती है। इस प्रकार आकृतियों को अलग अलग भंगिमाओं में चित्रित करके करके भी भावों का प्रदर्शन किया जा सकता है। इस प्रकार भारतीय चित्रकला में भाव अपना एक विशिष्ट स्थान रखता है और कुशल चित्रकार वही है जो विभिन्न शारीरिक और मानसिक भावों को कुशलतापूर्वक किसी चित्र में अंकित कर सकता है।
मनुष्य के मन में अनंत भाव उमड़ते हैं, जो विशिष्ट भाव कलाकृति में अवतरित होते हैं, उसके अतिरिक्त उस, उस क्षण अन्य भावों का लोप हो जाता है। भावों के माध्यम से ही रसानुभूति होती है।